नमस्कार, welcome you all to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Russia's revenge, Russia का बदला, ये जो दो वर्ड्स हैं बार बार इंटरनेशनल मीडिया में गूंज रहे थे जब से रशिया के कर्ज ब्रिज को डिस्ट्रॉय किया गया एक ट्रक बॉम्ब ब्लास्ट द्वारा। इस पर मैंने वीडियो बनाई थी कि किस तरीके से रशिया के ब्रिज को डिस्ट्रॉय किया गया। मैंने आपको बताया कि ये एक बहुत ही बड़ी प्रोवोकेशन है, रशिया डेफिनेटली इसका कुछ ना कुछ बदला लेगा। और यहाँ पे आप देख पाओगे अभी जो यूक्रेन पे अटैक हुआ है ना, उसके कई घंटों पहले ही यूके का मीडिया रिपोर्ट कर रहा था कि रशिया ने रिवेंज प्लॉट करनी स्टार्ट कर दी है, जो यूक्रेन के बड़े शहर हैं इन पे अटैक किया जाएगा फॉर क्राइमिया ब्रिज एक्सप्लोजन। क्योंकि देखो यहाँ पर आप कहोगे वेट, जो अभी न्यूज़ आ रही है यूक्रेन से, हम सब देख रहे हैं 75 मिसाइल्स ऑफिशियली बताया जा रहा है यूक्रेन द्वारा 75 मिसाइल्स मारे गए हैं यूक्रेन के वेरियस शहरों पर। यूक्रेन की जो कैपिटल है कीव, इसको तो स्पेशली टारगेट किया गया है, लगातार फायरिंग हुई है। यहाँ पे आप देख पाओगे आपके सामने वेरियस वीडियोस हैं, इससे हमको पता लगता है कि कितनी डिस्ट्रक्शन हुई है। और अभी तक बताया जा रहा है कि एटलीस्ट 10 लोग मारे जा चुके हैं। इवेंचुअली ये नंबर कितना बढ़ता है ये देखना होगा। मोस्ट प्रॉब्ली ये नंबर 15-16 के आसपास जा सकता है इन the near future. मगर हमको यहाँ पर एक सेकंड के लिए ये भी देखना होगा कि जब रशिया के ब्रिज को डिस्ट्रॉय किया गया था, रशिया के नागरिक मारे गए थे, तब उस वक्त यूक्रेनियंस ने क्या किया था। अब यह आपके सामने फोटो है यूक्रेनियंस की जो रशिया के ब्रिज पर एक्सप्लोजन होने के बाद इस तरीके से सेलिब्रेशन कर रहे थे। अब देखो मैं आपको ये बताऊं, एक आम आदमी पर कुछ खास रिस्पॉन्सिबिलिटी होती नहीं है, वो इंटरनेट पर कुछ लिख दे, कुछ वीडियो बना दे, आप ये नहीं कह सकते कि पूरा कंट्री उसके लिए जिम्मेदार है। मगर आप नोटिस करोगे कि ये लोग जो यहाँ पे सेलिब्रेट कर रहे हैं ब्रिज पर एक्सप्लोजन, इनके पीछे एक स्टैंप है। ये स्टैंप इन लोगों ने खुद नहीं बनाया, ये स्टैंप बनाया है यूक्रेन की सरकार ने। जी हाँ, जब रशिया का ब्रिज पर एक्सप्लोजन हुआ और काफ़ी डैमेज हो गया वो ब्रिज, तब यूक्रेन की सरकार ने स्पेशल स्टैंप इशू किया इस एक्सप्लोजन के ऊपर। अब ऑब्वियस सी बात है, देखो जब आप रशिया जैसी सुपर पावर को इस तरीके से चिढ़ाओगे, उनके लोगों को इस तरीके से मॉक करोगे, मैं आपको बताऊं रशिया क्या कोई और कंट्री भी होता तो रिवेंज प्लॉट करता। तो जो यूके के मीडिया ने आर्टिकल पब्लिश करने स्टार्ट कर दिए थे यूक्रेन पे अटैक होने से पहले ही, इसके लिए आपको कोई आइंस्टाइन होने की जरूरत नहीं है, कोई भी बेसिक कॉमन सेंस वाला आदमी समझ जाएगा कि अब रशिया को ना एक बार को अपनी इज्जत, ऑलमोस्ट आप कह लीजिए अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट बचाने के लिए रिटेलिएशन करनी होगी। और पुतिन देखिए सिर्फ सेल्फ रिस्पेक्ट की बात नहीं कर रहे, पुतिन यहाँ पर बात कर रहे हैं कि अब हमारा एक्शन होगा आतंकवाद के खिलाफ। जी हाँ, पुतिन ने ऑफिशियली ये कहा है कि अभी तो शुरुआत है, अभी जो मैंने अटैक किए हैं ये बस शुरुआत है, अभी मैं और भी बहुत सारे स्ट्राइक्स करूंगा यूक्रेन पर। और पुतिन का कहना यह है कि जो रशिया के साथ हुआ, जिस तरीके से इनके ब्रिज को डिस्ट्रॉय किया गया, ये एक आतंकवादी हमला था और अब रशिया आतंकवाद का जवाब देगा। और आतंकवाद देखिए एक ऐसा इशू है जिसको लेकर यूएसए ने ओवर the years पूरी दुनिया में क्या क्या किया है हम सबको पता है। तो रशिया भी अब कुछ बड़ा प्लान करने वाला है यहाँ पर। पुतिन शर्मा नहीं रहे, पुतिन मैं देख रहा हूँ कहीं से घबरा नहीं रहे, ये कुछ प्रेशर फील नहीं कर रहे कि इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने क्या कहूँगा, यूनाइटेड नेशंस में जाऊँगा तो मेरी वहाँ पे आलोचना होगी। पुतिन उल्टा क्या कर रहे हैं, ये खुद यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की एक मीटिंग बुलाएंगे। जी हाँ, आज या कल में इनकी एक मीटिंग होगी जहां पर ये यूएन सिक्योरिटी काउंसिल से बातचीत करेंगे इस क्राइमिया ब्रिज पे एक्सप्लोजन के बारे में। मोस्ट प्रॉब्ली ये यहाँ पर जो ये आतंकवाद का इशू है ना प्रॉपरली रेस करेंगे और अब ये कहेंगे कि यूक्रेन के साथ जो अब हमारी प्रॉब्लम है ना, ये कोई geopolitical NATO yes NATO no अब वहां तक सीमित नहीं है, this is much more than that. अब ये कहेंगे कि यूक्रेनियंस रशियंस को टारगेट कर रहे हैं, हमारे नागरिकों को मारा जा रहा है, तो सेल्फ डिफेंस में तो अब हम कुछ भी करेंगे, अब इनके शहरों पर भी मिसाइल बरसाना जायज है। रशिया का भी ये स्टांस रहने वाला है। और मैं ये क्यों कह रहा हूं कि रशिया को अब परवाह नहीं है इंटरनेशनल कम्युनिटी की, क्योंकि आज रात को ही आपको पता होगा यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली की वोटिंग होनी है। जी हाँ, आज ये वोटिंग होगी जहां पर 193 मेंबर वोट करेंगे। इसके बारे में मैं आपको पहले बता चुका हूं कि किस तरीके से जो पश्चिमी देश है ये पाकिस्तान को आज के समय काफी ट्वीट्स दे रहे हैं, कश्मीर पर स्टेटमेंट्स दे रहे हैं, ताकि एक बार को एटलीस्ट पाकिस्तान तो इस रेजोल्यूशन में रशिया के अगेंस्ट वोट कर दे। तो अब देखो क्या है कि भारत पर भी प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ने वाला है। भारत यूजुअली ऐसे वोट्स में एब्सटेन कर देता है, मगर रशिया ने जो अभी ये तबाही मचाई है यूक्रेन में, इसके बाद ना भारत को बहुत मुश्किल होगा एक न्यूट्रल स्टांस मेंटेन करके रखना। ना यहाँ पे मैं आपसे पूछना चाहूंगा आपका ओपिनियन, क्या अभी भी ये जो रशिया ने ये सब जो किया है इसके बावजूद भी जो आज वोट होगा यूएन की जनरल असेंबली में, क्या आप मानते हैं कि भारत को यहाँ पर रशिया के खिलाफ वोट करना चाहिए, एब्सटेन करना चाहिए, रशिया के समर्थन में वोट करना चाहिए? लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में, मैं जानना चाहूंगा आपका ओपिनियन। और बाय the way, जब जयशंकर साहब से अभी कुछ ही घंटों पहले ये सवाल पूछा गया तब इन्होंने ये जवाब दिया।
Well, as a matter of prudence and policy, we don't predict our votes in advance. Having said that, you also know that we have been very clearly against the conflict in Ukraine. We believe that this conflict does not serve the interests of anybody, neither the participants nor indeed of the international community.
तो जयशंकर साहब से यहाँ पर पूछा गया कि जी आज रात को क्या वोट करोगे, यस वोट करोगे, नो वोट करोगे, रशिया के समर्थन में, रशिया के अगेंस्ट में? तो यहाँ पे जयशंकर साहब कहते हैं कि मैं क्यों बताऊं। <laughs> मतलब बेसिकली ये यहाँ पर कह रही हैं कि जब वोटिंग का टाइम आएगा तब आपको हमारे वोट के बारे में पता लग जाएगा, वोट से पहले मैं आपको नहीं बताने वाला कि how India will vote. खैर अब वोटिंग के अलावा वैसे अगर हम बात करें और इस पर्टिकुलर अटैक पर एक सेकंड के लिए फोकस करें कि किस तरीके से रशिया ने ये 75 मिसाइल बरसाए यूक्रेन पर, किस तरीके से इनके बहुत से शहर टारगेट किए गए। इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर पता है क्या है, यूक्रेन ने कहा है कि रशिया ने पहली बार ईरान मेड जो ड्रोन्स हैं, जो जिनके बारे में बहुत न्यूज़ आ रही थी कि रशिया के पास ड्रोन्स की कमी पड़ रही है, तो ईरान अपने ड्रोन्स एक्सपोर्ट करेगा रशिया को, और रशिया ने वही ड्रोन्स यहाँ पर इस्तेमाल किए हैं यूक्रेन पर। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है कि ईरान की पार्टिसिपेशन यहाँ पर डायरेक्टली बढ़ गई है। तो अब क्या यूएस ईरान को भी दंडित करेगा, क्योंकि इसका नेगेटिव इंपैक्ट तो इंडिया पे डायरेक्टली आएगा। उस सब के अलावा हमने ये भी देखा है कि जब रशिया बॉम्बिंग कर रहा था यूक्रेन की, तब एक दो मिसाइल ना बिल्कुल उस बिल्डिंग को हिट किए हैं जहां पर जर्मन काउंसलेट है इन कीव। आपको पता होगा जर्मनी की जो एम्बेसी है यूक्रेन की राजधानी में, वो एक स्पेशल बिल्डिंग में है, काफ़ी सेफ लोकेशन पर उन्होंने बिल्डिंग ना रखी है ताकि उस पर अटैक ना हो। मगर फिर भी रशिया ने ऑलमोस्ट एक ड्रोन पिन पॉइंट एक्यूरेसी से वहां पर भेजा और उस ड्रोन ने मिसाइल मारा है और सीधा जर्मनी को भी मैसेज गया। जर्मनी आपको पता होगा आज के समय बहुत ज़्यादा प्रो यूक्रेन हो चुका है। रिसेंटली यूक्रेन के प्यार में आके इन्होंने एक बार को पाकिस्तान का भी समर्थन करना स्टार्ट कर दिया था कश्मीर के मुद्दे पर। इस पर मैंने रिसेंटली वीडियो भी बनाई थी। तो जिस तरीके से यहाँ पे अटैक किया है पुतिन ने, और रशिया की सरकार ने यह भी कैटेगोरिकली ये कहा है कि इन्होंने एयर से अटैक किया है, सी से अटैक किया है, मतलब कि डेफिनेटली कोई ना कोई फ्रिगेट डिस्ट्रॉयर होगा ब्लैक सी में, वहां से भी मिसाइल गए होंगे। उसके अलावा इन्होंने लैंड से भी अटैक किया है, तो इनके सरफेस टू सरफेस मिसाइल होंगे, वो भी इन्होंने यहाँ पर यूज किए हैं। और यूक्रेन के एयर डिफेंस सिस्टम बुरी तरीके से फेल कर गए। हालांकि ज़ेलेंस्की ने यह कहा है कि देखिए ऐसा नहीं है कि हमारे एयर डिफेंस सिस्टम बिल्कुल फेल कर गए। ज़ेलेंस्की के हिसाब से रशिया ने कुछ ज़्यादा ही मिसाइल बरसा दिए थे, कई मिसाइल यूक्रेन के एयर डिफेंस सिस्टम ने रोक दिए, मगर ज़्यादातर जो मिसाइल है ये आराम से एयर डिफेंस सिस्टम के आगे जाकर यूक्रेन को डैमेज कराए। तो अब एक क्वेश्चन ये भी उठता है कि क्या US THAAD missile defence system या फिर कुछ ना कुछ एक advance missile defence system Ukraine को देगा ताकि फ्यूचर में यूक्रेन रशिया से खुद को डिफेंड कर पाए। और एक फाइनल क्वेश्चन यहाँ पे आपका ये भी आ सकता है कि क्या अब न्यूक्लियर अटैक की जो प्रोबेबिलिटी है कम हो गई है, क्योंकि रशिया ने जो अपना बदला है ये और तरफ से निकालना स्टार्ट कर दिया है। देखो मैं आपको यहाँ पे बता दूं, न्यूक्लियर स्ट्राइक की जो प्रोबेबिलिटी है लगातार बढ़ती जा रही है। इलॉन मस्क जो वैसे काफ़ी बकवास करते हैं, मगर एक टूटी हुई घड़ी भी दिन में दो बार सही होती है, इन्होंने भी रिसेंटली कहा है कि nuclear war probability Is rising rapidly. लगातार इसकी पॉसिबिलिटी बढ़ती जा रही है क्योंकि अब रशिया ओपनली दिखा रहा है I do not care attitude कि यूएन में कहीं भी मेरे खिलाफ कुछ भी बोल दो, कौन से सैंक्शन लगाओगे और कौन से मुझ पर प्रतिबंध लगाओगे। तो रशिया आप कह लीजिए अनहिंज्ड हो चुका है और एक अनहिंज्ड कंट्री जिसको डर ना हो इंटरनेशनल कम्युनिटी का, वो इन the future कुछ भी कर सकता है। तो नीड ये है कि फाइनली दोनों देश अब पीस की बात करें, बैठकर ये कॉन्फ्लिक्ट ख़त्म करे, otherwise it will only get more and more ugly. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, स्पेशली अगर आप UPSC एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, लाइफ में एक बार आप चाहते हैं कि प्रॉपरली UPSC एग्जाम का आपको अटेम्प्ट देना है, तो कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पर पिन कमेंट में आपको मिलेगा लिंक UPSC सब्सक्रिप्शन का, यहाँ पे आप कर सकते हैं क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे unacademy का UPSC कोर्स। इस कोर्स के अंदर आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी, स्ट्रक्चर्ड कोर्स होगा, पीडीएफ यहाँ पे आपको मिलेगी, लाइव टेस्ट होंगे, लाइव क्विजेज होंगे। और अगर आपके पास अभी टाइम है, आप कॉलेज स्टूडेंट हैं, आपके पास अभी 2-3 साल का टाइम है, आराम से अटेंड करना UPSC एग्जाम कुछ सालों बाद, तो जो 36 महीने का कोर्स है ये आप कर सकते हैं परचेज। मगर जो प्राइस यहाँ पर लिखा है करीब 2996 रुपीज़ पर मंथ, ये पे मत कर देना। सिंपली यहाँ पे कोड यूज़ करो PD10 और प्राइसेस गिरना यहाँ पर स्टार्ट हो जाएंगे। The prices will just start falling, so use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.